Hello दोस्तों दोस्तों the gentleman नाम का एक नया शो Netflix पर रिलीज हुआ है। टोटल आठ एपिसोड हैं, hindi में भी अवेलेबल है। एंड इस शो को बनाया है गाय रिची ने। एंड उनके बनाए हुए फिल्मों की मैं बात करूं तो रॉबर्ट डाउनी जूनियर वाली जो शेरलॉक होम्स series थी जिसमें दो फिल्में थी वो बनाई थी उन्होंने। एंड एक हाल ही में मूवी रिलीज हुई थी जिसका नाम था the covenant. मुझे उम्मीद है कि आपने ये तीनों मूवी देखी होगी, नहीं देखी है तो मस्ट वॉच है, जाके देखना है। एंड उस इन दोनों मूवीज को देखने के बाद आप ये कहेंगे कि गाय रिची कौन से लेवल का इंसान है। तो भाई मैं बहुत एक्साइटेड था इस शो के लिए, the gentleman के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली मैं भाई पांच एपिसोड ही इस शो के देख पाया हूँ आठ में से, एंड फाइनली मैंने छोड़ दिया क्योंकि इस शो में अच्छी खासी कमियाँ हैं। मतलब पूरा पेज भरा जा सकता है, इतनी सारी कमियां हैं। मतलब इस शो में कुछ भी नहीं है। It's a crap in capital letters. मतलब ना तो राइटिंग अच्छी है, ना स्टोरी लाइन अच्छी है, ना प्रेजेंटेशन एग्जीक्यूशन अच्छा है, ना कैरेक्टर्स इंटरेस्टिंग है, एंड ना ही स्क्रीन प्ले अच्छा है, ना पेसिंग अच्छी है, ना डायरेक्शन अच्छा है, एंड कुछ भी यहाँ पर पोटेंशियल के नाम पर है ही नहीं। कुछ भी ऐसा नहीं जिसके साथ आप एंगेज हो पाओ, रिलेट कर पाओ, कनेक्ट कर पाओ, या जिसको देखने का मन करे। कोई इंटेंसिटी नहीं, कोई एक्साइटमेंट नहीं, कोई थ्रिल नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई सस्पेंस नहीं, कोई ड्रामा नहीं एंगेजिंग, एंड कुछ भी ऐसा नहीं जिसको देखते रहने का मन करे, आगे जाने का मन करे। फर्स्ट एपिसोड महा महाबकवास, पूरी तरह से क्रैप फर्स्ट एपिसोड ही। मतलब एक सिंगल शॉट नहीं था फर्स्ट एपिसोड में कि मैं कहता हूँ कि कुछ अच्छा हुआ। फाइनल हो मतलब फर्स्ट एपिसोड खत्म होते होते कुछ ऐसा हुआ कि थोड़ा अच्छा लगा। एंड उसी तरीके से सेकंड एपिसोड भी ओपनिंग सीन अच्छा था, लेकिन उसके बाद फिर ये शो फिर से बिखर जाता है। कोई ट्रैक नहीं है इस शो का, एंड कहीं पे भी कुछ भी ऐसा नहीं है जो अच्छा हो। मतलब राइटिंग अच्छी हो सकती थी, स्क्रीन प्ले अच्छा हो सकता था, डायरेक्शन अच्छा हो सकता था गाय रिची का, कुछ भी यहाँ पर अच्छा है ही नहीं। एंड कहानी में भी कुछ भी खास है नहीं। तो कहानी यूँ है कि एक फौजी बंदा था जिसका नाम है, मुझे देखना पड़ेगा, एडी हेल्स्टेड, एडी नाम है उसका, एंड इसको थियो जेम्स ने प्ले किया है। तो उसके बाप के मरने के बाद पंद्रह हज़ार एकड़ की जो संपत्ति है वो उसको मिलती है विरासत में। उसके पिता जो थे वो महाराज थे, एंड उसके बाद वो संपत्ति उसको मिलती है। फिर उसको पता चलता है कि उसकी ज़मीन पर ही एक लड़की है, एक बिजनेस चल रहा है, एक धंधा चल रहा है जिसमें वो लोग गांजा उगाते हैं, बेचते हैं, एंड ये धंधा उसकी ज़मीन पर चल रहा है। एंड वो हटने के मूड में कहीं पे भी नहीं है, बिल्कुल भी वो हटना नहीं चाहते हैं ये धंधे को छोड़कर, उसकी ज़मीन को छोड़कर। एंड उसके बाद उसको पता चलता है कि उसका जो भाई है फ्रेडी, उसके ऊपर आठ मिलियन यूरोज का कर्जा है, एंड वो गैंगस्टर है जिसका कर्जा उसके ऊपर है। मतलब जो मूल था वो चार मिलियन डॉलर था, लेकिन उन्होंने ब्याज बढ़ा बढ़ा के आठ मिलियन डॉलर कर दिया। एंड जब वो बंदा उसके घर पे पैसे लेने आता है कि शर्त शर्त की दम, मतलब एक शर्त मानने के बाद कि ये लोग शर्त मान लेंगे तो मैं पैसे ले लूँगा, जो भी शर्त होगी वो होगी। तो भाई वो बंदा जो गैंगस्टर्स में से एक था वो उसके घर पे आकर मारा जाता है। एंड उसके बाद लग रहा था कि इस शो में कोई इंटेंसिटी होगी, कोई एक्साइटमेंट होगी, कोई चूहे बिल्ली वाला खेल होगा, कोई थ्रिल होगा, कोई टेंशन होगा, कुछ ऐसा होगा कि नील बाइटिंग होगा, कि एज ऑफ the thriller वाला कुछ होगा जिसको देखने में डर लगे, या जिसमें कुछ ऐसा हो जो मतलब पागलपन हो।
कुछ भी नहीं है। मतलब वो लोग, वो गैंगस्टर मारा गया, उसके जो और जो भाई लोग थे वो आए थे, उन्होंने देखा कि माहौल क्या है, उसके बाद वो लोग चले गए। उसके बाद उन लोगों को कोई पता ही ठिकाना नहीं है कि वो कहाँ हैं, क्या हैं, क्यों क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, कुछ पता ही ठिकाना नहीं है। मतलब गैंगस्टर भूल ही गए कि जैसे उनका कोई भाई था भी कि नहीं था। पांच एपिसोड तक वो दिखाई नहीं पड़ते कहीं पे भी। एंड उसके बाद यहाँ पर वो जो जो उसका गांजे की जो खेती चल रही है, बस वही शो घूम रहा है जिसमें कोई दम नहीं है। मतलब जैसा कि मैंने कहा, screen play, writing, pacing, editing, direction कुछ भी यहाँ पर अच्छा है नहीं। कहानी में भी कुछ भी दम नहीं है। एंड पोटेंशियल के नाम पर, ट्रीटमेंट के नाम पर, ड्रामे के नाम पर, मसाले के नाम पर यहाँ पर कुछ भी नहीं है। बस जो अच्छा था वो गाड़ियाँ थी, डिफेंडर देखने को मिलती है, लैम्बोर्गिनी देखने को मिलती है एंड जाने कौन कौन सी तो गाड़ियाँ देखने को मिलती हैं तमाम जो बड़े लेवल की थी। एंड जो सिनेमेटोग्राफी, जो महल है, जो सेट्स हैं, जो लोकेशंस हैं वो अच्छी हैं, लेकिन उसके अलावा एक शो में जो चीज़ें होनी चाहिए वो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। एंड मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया था कि मैं इस शो के फाइनल एपिसोड तक तो कम से कम पहुँच पाऊँ। फर्स्ट एपिसोड ही देखने का मन नहीं कर रहा था, उसके बावजूद मैं पाँच एपिसोड तक पहुँचा एंड फाइनली मैंने हार मान ली, मैंने इसको छोड़ दिया क्योंकि मतलब दिमाग का दही मुझे और करवाना नहीं है। मतलब इसके बाद एक शो और रिलीज हुआ था द सिग्नल, मेरा वो भी मन नहीं कर रहा कि मैं सिग्नल का फर्स्ट एपिसोड उसको ओपन भी करूँ, उसको प्ले भी करूँ, इतना ज़्यादा इस शो ने दिमाग का दही किया। बाकी एक्टिंग जो है वो अच्छी है। जो दो मेन एक्टर्स यहाँ पर हैं, थियो जेम्स एंड काया स्कोडेलारो करके जो भी है, स्कोडेलारियो, ये दोनों बड़े एक्टर्स हैं। एंड जो थियो जेम्स है इसको हमने Underworld Awakening and Underworld Blood Wars में देखा है। अगर मैं गलत नहीं, वारगा नाम था इसके कैरेक्टर का। एंड उसके बाद जो काया है स्कोडेलारियो, इसको हमने the Maze Runner film series में देखा है, Pirates of Caribbean Dead Man Tell No Tales में देखा है। एंड उसके अलावा और भी कुछ series है, मूवीज हैं। एक मूवी और थी जिसमें हमने इसको देखा हुआ है। तो एक्टिंग अच्छी है, लेकिन इस शो को देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं। सिर्फ एक्टिंग को लेकर, सिनेमेटोग्राफी के लिए तो मैं कोई भी रेटिंग देना नहीं चाहूँगा, क्योंकि अगर कुछ भी अच्छा होता, किसी भी एंगल से थोड़ा भी अच्छा होता तो मैं इसको कम से कम वन स्टार तो जरूर दे पाता, लेकिन मेरे पास फिलहाल वन स्टार भी नहीं है इस शो को दे, देने के लिए। आप देख रहे हैं, लिखे होता ना आप लोगों को ये कैसा लग रहा है, नहीं देखा है तो इसे दूर ही रहना। It's a crap in capital letter, it's a bogus, बकवास, महाबकवास, एक घटिया शो है। सो ये है, चाहे तो फैमिली के साथ नहीं देख पाएंगे। चौथे एपिसोड में एक सीन था जब एक बुढ़ा पूरा नेकेड होकर, फुली नेकेड होकर घर से बाहर निकलता है, सब कुछ दिखाई पड़ता है उसका, तो फैमिली के साथ नहीं देख पाएंगे। आपने देखा ये शो, लेकिन बताना अपने टिप्स, बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। वीडियो को and this is NiteshAnand signing off, thank you. मुझे नहीं पता था कि ये इतना ज़्यादा घटिया शो होगा, मैं एक्साइटेड था इसको देखने के लिए, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था क्योंकि गाय रिची ने इसको बनाया है, मतलब क्या ही बना के रखा है। Thank you.